नमस्कार साथियों, Stock Investing में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के रेट में मदरसन सुमी में बेशक 20% की गिरावट हुई हो, लेकिन जो छोटे निवेशक हैं इस चीज़ में घबरा जाते हैं। क्यों गिरा, कैसे गिरा, इससे गिरावट से आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, तो हम आपको एक एक चीज़ बारीकी से बताएंगे। उससे पहले दोस्तों आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप किसी भी प्रकार का कमेंट करते हैं तो पर्सनल या जातिवाद पे ना जाएं। ये मेरा उत्तरदायित्व बनता है कि अगर आप हमारे चैनल के द्वारा से किसी शेयर को खरीदते हैं तो हमारा पूरा जवाबदेही होता है कि शेयर में गिरावट क्यों आती है, उसका उत्तर देना। जैसे कि आज के डेट में दोस्तों हम आपको एक एक चीज़ बारीकी से बताने वाले हैं, इस गिरावट से आपको क्या लाभ मिलने वाला है। हालांकि कल के बताए गए वीडियो में अगर आप पूरा देख लिए होते हैं कि मदरसन सुमी में वन इस टू वन के रेशियो में आपको बोनस मिलेगा, बिग न्यूज है, demerger. तो आइए हम आपको एक एक चीज़ बारीकी से बताते हैं और आप लोग गलत कमेंट ना करें, इस तरह का कमेंट करें ताकि दूसरों के हित में हो और आपके भी हित में हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। मदरसन सुमी सिस्टम लिमिटेड चार कंपनियों की समूह है मदरसन सुमी, जिनमें से एक कंपनी को बाहर निकाला गया है और बचे हैं इसके अंदर तीन कंपनी। जब एक कंपनी को बाहर का रास्ता दिखाया गया तो उन्हें जो सूचीबद्ध करना है, यानी कि एनएसई और बीएसई में जो लिस्टेड होंगे सत्तर रुपया के प्राइस पे लिस्टेड होंगे। और यह जो शेयर टूटा है बीस परसेंट दोस्तों, इसके बदले में आपको एक शेयर के बदले में एक शेयर दिए जाएंगे, जिसका कि रिकॉर्ड डेट सत्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस है। अब जो शेयर टूटे हैं मार्च दो हज़ार बाईस तक में यह शेयर जो है आपको लिस्टेड होते हुए देखेगी एनएसई और बीएसई में, जिसका नाम होगा डी डब्ल्यू एच से आपको दिखेगी। इनके बदले में यानी कि अगर आपके पास मदरसन सुमी के अगर आपके पास सौ शेयर हैं तो उनके बदले में डी डब्ल्यू एच का आपको एक शेयर दिए जाएंगे। कब? मार्च दो हज़ार बाईस में जब कंपनी लिस्टेड होगी तो उस समय आपके पोर्टफोलियो में ये शेयर आ जाएंगे। तो इसलिए आपको घबराना नहीं चाहिए दोस्तों, क्योंकि आपको पता है डोमेस्टिक वायरिंग हार्नेस का मदरसन सुमी में बहुत बड़ा योगदान है। अब दिन प्रतिदिन इन कंपनियों की डिमांड बढ़ते जा रही थी, जिनके कारण से मदरसन सुमी से अलग कर दिया गया डी डब्ल्यू एच को। इसी को बोलते हैं डोमेस्टिक वायरिंग हार्नेस। दूसरा जो न्यूज़ सामने दोस्तों निकल के सामने आई है, बेशक मदरसन सुमी में आज इक्कीस परसेंट की गिरावट आई है, जो कि आपको आगे चल के लाभ मिलने वाला है। फिर भी आईसीआईसीआई के जो डायरेक्टर हैं, इन्होंने तब फिर भी मदरसन सुमी का जो लक्ष्य दिया है दो सौ सत्तर रुपये का, अगर आपके पास हो तो जल्दबाजी में बेचने की कोशिश ना कीजिएगा, क्योंकि यह लंबे समय में बहुत अच्छा आपको रिटर्न देगा। ना यकीन है तो आप सबसे पहले हम टेक्निकल चार्ट में बताते हैं, उसके बाद इस कंपनी के फ्यूचर ग्रोथ के भी बारे में बताएंगे।
अब यही वो शेयर है जिसके बारे में हमेशा जिक्र करते हैं कि लंबे समय में हमको किस प्रकार से रिटर्न मिलेगी। तो यहाँ पर आप सबसे पहले मैक्सिमम चार्ट में देखें कि यह शेयर आज के रेट में एक लाख चौवन हज़ार चार सौ तिरासी परसेंट का रिटर्न दिया है। कब से? तो आप देख सकते हैं यह कंपनी लिस्टेड हुई थी कब, उन्नीस सौ तिरानवे में। लेकिन चार्ट अनुसार से अगर आप देख सकते हैं तो 12 पैसे का यह शेयर था उन्नीस सौ निन्यानवे में। उस समय से लेके अब तक तकरीबन 20-21 साल में इन्होंने आपके पैसे को 1544 गुना में बदल दिया। आप ऐसे समझ सकते हैं, अगर उन्नीस सौ निन्यानवे में आप एक हज़ार रुपया इन्वेस्टमेंट किए होते हैं, आप छोड़ दें क्वांटिटी आपने कितना खरीदा नहीं खरीदा, लेकिन अगर एक हज़ार रुपया उस समय इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप जो देख रहे हैं एक लाख चौवन हज़ार चार सौ तिरासी, तो आप इधर पीछे से दो अंक घटा देते, यानी कि कुल मिला के आपके पास बच रहे हैं कितना, पंद्रह सौ चौवालीस। आप इससे मल्टीप्लाई कर दें तो आपका वैल्यूएशन कितना निकल के आ रहा है, पंद्रह लाख चौवालीस हज़ार। मतलब कि पंद्रह लाख चौवालीस हज़ार एक हज़ार रुपया के इन्वेस्टमेंट करने से अब मिल रहा है आपको पंद्रह लाख चौवालीस हज़ार। लेकिन इस बात बीच में यह कंपनी नौ बार आपको बोनस दे चुकी है और कंपनी हर साल अपने शेयर धारकों को डिविडेंड भी देती आ रही है। तो लंबे समय में फ़ायदा होता है। जो चीज़ आज के डेट में आप अठारह हज़ार पाँच सौ में एक सौ शेयर खरीदेंगे, क्या पता आगे चल के इन शेयरों का भाव पंद्रह सौ होगा, तो वही शेयर खरीदने में आपको डेढ़ लाख का रुपए की लागत लगेंगे। तो ये होता है value. Motherson Sumi auto sector के लिए पार्ट पुर्जा का काम करती है और इसका तकरीबन लगभग देश के, दुनिया के लगभग सभी देशों में इसका कारोबार फैला हुआ है। यहाँ तक कि चीन में भी इसका कारोबार लगभग 25% की हिस्सेदारी के साथ वहाँ की कंपनियों के साथ सम्मिलित है। अब नॉर्मली बताते हैं दोस्तों, यह कंपनी 1986 में इसका गठन किया गया था मात्र 78 लाख के इन्वेस्टमेंट से। उनके बाद यह कंपनी उन्नीस सौ तिरानवे में लिस्टेड हुई एनएसई और बीएसई में। उस समय इसका तकरीबन प्राइस हुआ करता था 12 पैसा। उस समय से लेके अब तक इन्होंने जो आपको दिया है वो तो आपने देख ही लिया, क्योंकि हम आपको बताए थे इस समय टेक्निकल चार्ट पे। अब जो आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों कि बहुत जल्द ही यह शेयर अगर आप बिना रिस्क लिए हुए इन शेयरों के साथ आप 10 से 12 साल होल्ड करते हैं तो ये शेयर जो आप 185 पे देख रहे हैं ना, ये लगभग 1800 का क्रॉस करते हुए दिख सकती है। अगर 1800 का लेवल नहीं बनाती है तो इस बीच में, यानी कि जो हमने टारगेट दिया है 10 से 12 साल, इस बीच में यह शेयर आपको तकरीबन 4 से 5 बार बोनस देगी। अगर बोनस नहीं देंगे तो 1800 का लेवल होगा।
तो हम ऐसा क्यों कह रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर आप छोटा सा एग्जाम्पल के तौर पे समझ सकते हैं। कल तक जो गाड़ियाँ हुआ करती थी डीजल और पेट्रोल से चलती थी, और आज के डेट में जो बनने वाले हैं सोलर इलेक्ट्रिक व्हीकल बनने वाले हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल किससे चलेगी? लिथियम आयन बैटरी से। यानी कि पूरी तरीके से जो पहले की कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती थी कार को, उससे अलग होगा, हल्का होगा, ताकि अगर जो भी आप उसमें बैटरी लगा रहे हैं उससे ज़्यादा पावरफुल हो और उससे ज़्यादा दूरी तय कर सके। इस हिसाब से बनाने के लिए जो कल तक कंपनी मदरसन सुमी जो भी ऑटो पार्ट पुर्जा बनाती थी, उससे री निर्माण निर्माण करने के लिए फिर से एक नवीकरण की दौड़ शुरू हो गई है, जिसके कारण से आए दिन नितिन गडकरी देखते होंगे सोशल मीडिया पे बहुत ही एक्टिव रहते हैं और ख़ास करके इलेक्ट्रिक व्हीकल पर जोर दिए हुए हैं, क्योंकि 2025 तक में एक टारगेट है कि रोड पे 80% इलेक्ट्रिक व्हीकल दौड़ेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं, बेशक ये जो ब्रांड है, चाहे हुंडई का हो गया, टाटा मोटर्स हो गया, सुजुकी हो गया, ये सब ब्रांड है, लेकिन उसके अंदर जो छोटे-छोटे पार्ट पुर्जे होते हैं ना, ये मदरसन सुमी, ये फिर शिवम ऑटो टच, ये फिर एंड्रूसन टेक्नोलॉजी, ये सभी के होते हैं। तो ये टाई अप होती है जिस भी कंपनी के साथ हो। तो ये आप ऐसे जान लें कि मदरसन सुमी छोटी-छोटी ऑटो पार्ट पुर्जा बने थे, जैसे एलाई व्हील्स, शीशे, एयरबैग्स, बैग, तो इस प्रकार के ये बनाती है। अब यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार से कंपनी जो है डेवलप कर रही है। यहाँ पर देखें लिथियम आयन बैटरी है, और यहाँ पर जो मशीनें हुआ करती थी आगे, ये अब आपको दोनों साइड मिलेंगे। सभी चीज़ें आपको बदलता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि आने वाली जो जनरेशन है वो आपको आपसे कई गुना ऊंचा सोच रखेंगे, और उस हिसाब से अभी से जो बड़े-बड़े कंपनियां होती है, जो बड़े-बड़े आपको इंडस्ट्रियल लोग दिखते हैं, ये सब फ्यूचर को देखते हुए तैयारी करते हैं, ना कि हमारे लिए या फिर आपके लिए कल के लिए। तो I hope दोस्तों ये पूरी बातें आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब बात रहे मदरसन सुमी सिस्टम लिमिटेड, आज भी अच्छी थी, कल भी अच्छी रहेगी, और इन शेयरों में आज तक कभी भी बता दें कोई अगर लार्ज कैप की कंपनी हो उसमें 20% की गिरावट दर्ज हुई है कभी? जब भी गिरावटें दर्ज होती है 20% का या 40% का, तो समझ सकते हैं कि उस दिन आपको फ़ायदा होने वाला है।
तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप सभी को पता है कि मार्केट कैप के हिसाब अठहत्तर हज़ार करोड़ की कंपनी हुआ करता था, जो कि इस समय अंठावन हज़ार है। यानी कि अगर आप सोच रहे होंगे कि बीस हज़ार करोड़ की कंपनी यानी कि बीस हज़ार करोड़ कहाँ गए, तो बीस हज़ार की जो करोड़ कंपनियां हैं उसके नाम से आएंगे Motherson Sumi wiring harness limited, जो आने वाले हैं मार्च 2022 तक में। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, यह शेयर बहुत ही अच्छा है लंबे समय के लिए। नॉर्मली आपको 100 क्वांटिटी ज़रूर खरीदना ही चाहिए और अगर इन शेयरों में लंबे वक्त का रहते हैं तो आपको बोनस और डिविडेंड दोनों का लाभ मिलेगा। और जो शॉर्ट टाइम के लिए ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो उसको अप्रैल 2022 तक होल्ड करना चाहिए मदरसन सुमी में, क्योंकि आज के डेट में गिरा है तो कुछ समय के लिए आपको कंसोलिडेटेड मोड में दिखेगा। उनके बाद इन शेयरों में चार परसेंट पाँच परसेंट हर दिन तेज़ी देखने को मिल सकता है। तो धैर्यपूर्वक के साथ मदरसन सुमी सिस्टम लिमिटेड में बने रहिए। धन्यवाद दोस्तों।